Hello friends, welcome to Prep IAS. सबसे पहले a very happy Holi to all of you. Friends, ये लेक्चर मॉडर्न इंडिया का एट्थ लेक्चर है एंड आज हम बात करेंगे emergence of gandhi की, मीन्स किस तरह से गांधी जी की एंट्री होती है इंडिया में। ये बहुत ही इंटरेस्टिंग चैप्टर है दोस्तों, काफ़ी क्वेश्चन इससे पूछे जाते हैं। तो चलिए दोस्तों शुरुआत करते हैं। uh, सबसे पहले मैं आपको बताना चाहूँगा prepp IAS के इस इनिशिएटिव के बारे में, जो कि सेवनटीन्थ मार्च को Prelims 2021 के लिए क्रैश कोर्स लॉन्च किया गया था। ये क्रैश कोर्स एकदम फ्री है, आपको किसी भी तरह का कोई भी पेमेंट नहीं करना है। पूरे तीन महीने का ये कोर्स होगा, जून ट्वेंटियथ तक ये चलेगा, क्योंकि ट्वेंटी सेवन्थ को Prelims 2021 है। एंड फ्रेंड्स, काफ़ी सारी खास बातें हैं, जैसे कि कंप्लीट सिलेबस का कवरेज होगा, ठीक है, लास्ट में five high quality full length mock test होंगे, ठीक है। इसके अलावा स्टैटिक एंड करंट दोनों पे ही हमारा फोकस है। आपको हमारे टेलीग्राम चैनल पे सारा स्टडी मटेरियल, नोट्स और हमारे लेक्चर की पीडीएफ मिल जाएगी, ठीक है दोस्तों। इसके अलावा हर संडे को हम सी सेट की क्लासेस भी रख रहे हैं ताकि आपको उसका सबसे ज़्यादा फ़ायदा हो सके। काफ़ी लोग स्ट्रगल करते हैं उसमें। एंड संडे को हमारा डाउट क्लियरिंग सेशन भी होता है, जहाँ पे आप अपने डाउट्स डायरेक्ट फैकल्टी से पूछ सकते हैं। इसके अलावा दोस्तों, हमारी फैकल्टी हमारी सबसे बड़ी स्ट्रेंथ है। हमारे पास जो फैकल्टी है उसका यूपीएससी टीचिंग का अच्छा खासा एक्सपीरियंस है, या फिर जिनको यूपीएससी का अच्छा खासा एक्सपीरियंस है, भले ही वो प्रीलिम्स हो, मेंस हो या फिर इंटरव्यू हो, उनको पता है कि कौन सी चीज़ें इंपॉर्टेंट है और कौन सी चीज़ें इंपॉर्टेंट नहीं है, ठीक है दोस्तों। तो ये हो गया इन्फॉर्मेशन। अब बात करते हैं हमारे आज के टॉपिक की। फ्रेंड्स, जैसे जैसे फर्स्ट वर्ल्ड वॉर ख़त्म होती जाती है तो हमने पिछले लेक्चर में देखा था कि ये एक पीरियड ऐसा था जिसमें हमारी जो नेशनल एक्टिविटीज़ होती हैं, हमारा जो नेशनलिज्म होता है उसमें ग्रोथ होती है, ठीक है। अब इस पीरियड में जो हमारी नेशनलिस्ट एक्टिविटीज़ थी उसमें काफ़ी रिसर्जेंस होता है और उसके काफ़ी सारे कारण होते हैं। सबसे पहला कारण था post war economic hardships. Friends, जो फर्स्ट वर्ल्ड वॉर हुई थी उसमें इंडिया ने ब्रिटेन का सपोर्ट किया था, रिसोर्सेज दिए थे, हमारे सोल्जर्स उनकी तरफ से लड़े थे, ठीक है, और जो भी आर्म्स एम्यूनेशन सब में हमने उनको कंट्रीब्यूट किया था। एंड फ्रेंड्स, इसका पैसा कहाँ से आया था? टैक्सेशन से आया था, ठीक है। तो फर्स्ट वर्ल्ड वॉर के बाद जो हमारे डिफरेंट सेगमेंट्स थे वो सभी हार्डशिप झेल रहे थे, जैसे कि प्राइसेस बढ़ चुकी थी, ठीक है, रिसेशन का दौर चल रहा था, अनएम्प्लॉयमेंट काफ़ी था, तो लोगों में एक गुस्सा था, एक विरोध था, ठीक है। सेकेंड जो रीज़न था वो था expectation of political gains for cooperation in the war. दोस्तों, हमने पिछले लेक्चर में बात की थी कि जो हमारे मॉडरेट्स थे, जो हमारे एक्सट्रीमिस्ट थे, उनका ये मानना था कि अगर हम ब्रिटेन का सपोर्ट करेंगे तो वॉर के बाद ब्रिटेन हमारी मांगे मान लेगा, तो इसलिए लोगों को लगा था कि एक प्रेशर बनाना जरूरी है। तो ये हो गया सेकंड पॉइंट, ठीक है।
तीसरा पॉइंट था nationalist disillusionment with imperialism world wide. Friends, first world war का जो रिजल्ट आया था तो लोगों को पता चल गया था कि ये जितने भी लोग फर्स्ट वर्ल्ड वॉर में शामिल थे ये बात करते थे डेमोक्रेसी की, सेल्फ डिटर्मिनेशन की, बट इनका जो अल्टीमेट ऑब्जेक्टिव था वो क्या था कि हमें कॉलोनीज़ को डिस्ट्रीब्यूट करना है। तो इनका जो एक असली चेहरा था वो लोगों के सामने आ गया था, इसलिए लोगों को सच्चाई पता चल गई थी। और ये जो मिथ था कि जो वाइट्स हैं इनका कल्चर, इनकी मिलिट्री ये सुपीरियर है, ये सब टूट चुका था। ठीक है, अब फ्रेंड्स इसके अलावा जो नेक्स्ट कारण था वो था इम्पैक्ट ऑफ रशियन रिवॉल्यूशन। हमने पिछले लेक्चर में भी डिस्कस किया था, 1917 में रशियन रिवॉल्यूशन होती है और इस रिवॉल्यूशन में ये बात सामने आ जाती है कि जो मासेज होते हैं, जो आम आदमी है, उनके पास इमेंस पावर होती है। Immense power lay with the people and the masses were capable of challenging the mightiest of tyrants provided they were organized, united and determined. तो दोस्तों आप देखेंगे इस फेज के बाद मासेस का रोल बढ़ जाता है और हम आगे बात करेंगे कि पहले जो स्ट्रगल केवल एलिट क्लास तक सीमित होता था, अब वो शिफ्ट हो जाता है मासेस की तरफ। तो रशियन रिवॉल्यूशन का एक काफ़ी इम्पैक्ट होता है। अब फ्रेंड्स इसके बाद जो 1919 के रिफॉर्म्स आए थे उससे भी लोग नाराज़ थे, हमने डिस्कस किया था। इनको बोला गया था Montagu-Chelmsford Reforms. फ्रेंड्स हमने बात किया था कि ब्रिटिश की पॉलिसी क्या थी, कैरेट एंड स्टिक पॉलिसी। ठीक है, एक हाथ से आपको कंसेशन दिए जाएंगे और दूसरे हाथ से आपकी फ्रीडम्स को छीना जाएगा, और इन रिफॉर्म्स के माध्यम से यही किया गया था। ये रिफॉर्म्स क्या थे, एक तरह की कैरेट थी, कंसेशन थे, और, और स्टिक क्या थी, रोवलेट एक्ट, जो कि एक ब्लैक एक्ट जिसको बताया गया था, जिसके माध्यम से फ्रीडम्स को कर्टेल किया गया था। तो लोग, लोगों में काफ़ी गुस्सा था। एंड फ्रेंड्स ये जो मोंटेगू रिफॉर्म्स आए थे, हमने देखा था कि कांग्रेस ने इनको काफ़ी क्रिटिसाइज़ किया था। तिलक ने कहा था अनवर्थी एंड डिसअपॉइंटिंग, ठीक है। एनी बसंत ने कहा था unworthy of England to offer and India to accept. तो दोस्तों ये स्टेटमेंट आपको याद होने चाहिए। मेंस में अगर क्वेश्चन आए इनके ऊपर तो आप डायरेक्ट इन स्टेटमेंट को वहाँ पे कॉपी पेस्ट कर सकते हो। आपका, आपकी शुरुआत या फिर आपका Introduction या फिर कंक्लूजन में काफ़ी अच्छा फ़र्क पड़ता है। ठीक है दोस्तों, तो ये मेरा पर्सनल एक्सपीरियंस था। एंड फ्रेंड्स इसके बाद ये तो हो गया कि क्यों जो हमारी एक्टिविटीज़ थी उनमें इतना रिसर्च होता है। अब दोस्तों जो हमारा मुख्य, जो हमारा जो मेन एजेंडा है वो क्या है, गांधी जी। तो गांधी जी के बारे में हम काफ़ी डिटेल में बात करेंगे इस चैप्टर में। फ्रेंड्स गांधी जी गुजरात में इनका जन्म होता है, ठीक है, 1869 में, और ये फिर चले जाते हैं लंदन, वहाँ से ये अपनी लॉ की पढ़ाई करते हैं। एंड 1893 में क्या होता है कि एक क्लाइंट के केस के सिलसिले में इनको साउथ अफ्रीका जाना होता है और वो क्लाइंट कौन था? दादा अब्दुल्ला। जब ये वहाँ पे जाते हैं तो काफ़ी वहाँ पे इनके साथ रेशियल डिस्क्रिमिनेशन होता है। ये जिस कंपार्टमेंट में इन ये सफ़र करते हैं वहाँ से इनको बाहर फेंक दिया जाता है, तो ये काफ़ी एक बड़ा इवेंट था। तो वहाँ पे काफ़ी रेशियल डिस्क्रिमिनेशन इनको देखने को मिलता है। अब फ्रेंड्स 1914 तक ये साउथ अफ्रीका में थे, 1915 में ये भारत वापस लौट आते हैं, ठीक है। तो ये तो था इनका भारत का कि ये कब भारत में आए थे। अब फ्रेंड्स जब ये साउथ अफ्रीका में थे तो वहाँ पे उस समय तीन कैटेगरी के एशियन लोग होते थे, जो इंडियन लोग होते थे। एक तो था इंडेंचर्ड इंडियन लेबर, इसको फ्रेंड्स हिंदी में बोलते हैं गिरमिटिया, ठीक है। ये आपको पढ़ा भी होगा और इस पर क्वेश्चन भी पूछा गया था, गिरमिटिया इसको बोलते हैं। और गिरमिट मतलब एग्रीमेंट का हिंदी वर्जन आप समझ लीजिए, तो ये गिरमिटिया लोग होते थे, ठीक है। सेकंड कैटेगरी होती थी मर्चेंट्स, जो कि मुख्य रूप से मुस्लिम होते थे। और तीसरी कैटेगरी थी एक्स इंडेंचर्ड लेबर्स। ये होते क्या थे फ्रेंड्स? ब्रिटेन के लोग, भारत के जो लोग होते थे, इनको अपनी कॉलोनीज में या उन जगहों पे जहाँ पे यूरोपियन प्लांटर्स थे वहाँ पे शुगर प्लांटेशन में काम करने के लिए भेजते थे। एंड फ्रेंड्स इनको एक दूसरा नाम भी था इनका, जहाजी, ठीक है। तो जहाजी भी इनको बोला जाता था, ठीक है। मर्चेंट्स तो मैंने आपको बता ही दिया, मोस्टली मुस्लिम्स लोग होते थे, ये भी इंडियंस थे बट वहाँ पे जाके सेटल हो गए थे, ठीक है। और जो एक्स इंडेंचर्ड कौन थे? ये वो इंडेंचर्ड इंडियन लेबर थे जिनका परमिट ख़त्म हो गया था, जो वहीं पे अब सेटल हो गए थे। तो ये तीन तरह के लोग वहाँ पे थे और इनके प्रति काफ़ी ज़्यादा डिस्क्रिमिनेशन वहाँ पे होता था। इनको राइट टू वोट वहाँ पे नहीं था, ठीक है। जिस जगह पे इनको रहने के लिए परमिट किया जाता था वहाँ पे सुविधाएँ नहीं थी, एकदम कंजेस्टेड एरिया था, अनहाइजेनिक प्लेस होता था। तो इन सबको देख के गांधी जी को काफ़ी दर्द हुआ था, काफ़ी उनको एक गुस्सा भी उनके मन में आया था। तो वो सोच लेते हैं कि मुझे अब इन सबको ख़त्म करना है। एंड फ्रेंड्स 1917 में गांधी जी अपने एफर्ट से ये जो सिस्ट-, ये जो सिस्टम था इंडेंचर्ड लेबर वा-, लेबर वाला, इसको ख़त्म कर देते हैं। तो ये एक एडिशनल इन्फॉर्मेशन है जो मैंने आपको दी है। अब दोस्तों गांधी जी जो अपना स्ट्रगल वहाँ पे स्टार्ट करते हैं तो वो भी डिफरेंट फेजेज में था। पहला था Moderate Phase 1894 से 1906 के बीच में, इसको Moderate Phase कहा जाता है। एंड दोस्तों हम पहले ही देख चुके हैं कि मॉडरेट क्या होते थे, ठीक है। वो कॉन्स्टिट्यूशनल मीन्स की बात करते थे, पेटिशन की बात करते थे, ब्रिटिश अथॉरिटी को मनाने की बात करते थे। तो वही काम गांधी जी ने भी किया था। एंड इसके लिए उन्होंने वहाँ पे नेटल इंडियन कांग्रेस की स्थापना की थी। फ्रेंड्स ये नेटल वहाँ की एक कॉलोनी थी साउथ अफ्रीका की, ठीक है। तो नेटल इंडियन कांग्रेस की स्थापना की थी एंड एक अपना पेपर, एक न्यूज़पेपर भी स्टार्ट किया था, इंडियन ओपिनियन। फ्रेंड्स अब आप समझ चुके होंगे कि क्यों न्यूज़पेपर की को इस्टेब्लिश किया था, ताकि अपनी, अपने मैसेजेस, अपनी ओपिनियन, अपनी आइडियोलॉजी लोगों तक पहुंचाई जा सके। तो इसके लिए इंडियन ओपिनियन गांधी जी ने साउथ अफ्रीका में लॉन्च किया था, तो ये आपको पता होना चाहिए। फ्रेंड्स नेक्स्ट आता है आ, Second Boer War, ये एडिशनल टॉपिक है बट मुझे लगता है ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, इससे क्वेश्चन पूछा जा सकता है। फ्रेंड्स ये वॉर साउथ अफ्रीका में ही होती है 1899 से 1902 के बीच में। ये बेसिकली ब्रिटिश एम्पायर और वहाँ की साउथ अफ्रीका की जो कॉलोनीज थी उनके बीच में ये वॉर होती है, ठीक है। और इसमें गांधी जी ब्रिटेन का, ब्रिटिश गवर्नमेंट का साथ देते हैं और उसके लिए वो एक नेटल इंडियन एम्बुलेंस कॉर्प्स की स्थापना करते हैं। मीन्स ये जो मेडिकल सुविधा प्रोवाइड करने के लिए जो सोल्जर्स ब्रिटेन के पार्टिसिपेट कर रहे हैं इस वॉर में, उनकी सहायता के लिए, उनकी मेडिकल एड के लिए इस कॉर्प्स की स्थापना होती है, ठीक है। और इससे खुश होकर बाद में जो ब्रिटिश क्राउन था वो गांधी जी को कैसर हिंद की उपाधि से नवाज देता है। तो दोस्तों ये आपको पता होना चाहिए, केसर हिंद गांधी जी, और ये बाद में हम इसको देखेंगे, अभी इसको आप यहाँ पे याद कर लीजिए। केसर हिंद गांधी जी को दिया था बोर वॉर के बाद, नेटल इंडियन एम्बुलेंस कॉर्प्स की स्थापना उन्होंने की थी, ठीक है। और किस लिए, जो सोल्जर्स थे उनकी मेडिकल हेल्प के लिए, ठीक है। अब फ्रेंड्स नेक्स्ट हम बात करते हैं सेकेंड फेज की। वो सेकेंड फेज था पैसिव रेजिस्टेंस। आपको तिलक याद आ रहे होंगे, यहाँ पे हमने पिछले लेक्चर में बात की थी। तो Phase of Passive Resistance या फिर सत्याग्रह 1906 टू 1914। तो फ्रेंड्स सत्याग्रह का कॉन्सेप्ट सबसे पहले गांधी जी ने साउथ अफ्रीका में स्टार्ट किया था और फिर उसको इम्प्लीमेंट, उसको रेप्लिकेट किया था इंडिया में, ठीक है। तो दोस्तों पैसिव रेजिस्टेंस, इसको सत्याग्रह का नाम दिया था या फिर सिविल डिसओबीडियंस इसका नाम दिया था। सिविल डिसओबीडियंस जो हिंदी माध्यम के लोग हैं, सविनय अवज्ञा आंदोलन जो है उसको सिविल डिसओबीडियंस बोलते हैं इंग्लिश में, ठीक है फ्रेंड्स। अब इसमें काफ़ी सारे इश्यूज थे। सबसे पहला इशू था रजिस्ट्रेशन सर्टिफिकेट्स, और इसके खिलाफ गांधी जी ने सत्याग्रह लॉन्च किया था 1906 में। जो इंडियन लोग थे उनको एक रजिस्ट्रेशन सर्टिफिकेट साथ में लेके चलना होता था अपनी आइडेंटिटी के लिए, वहाँ पे उसके फिंगरप्रिंट्स भी होते थे। तो ये एक तरह का डिस्क्रिमिनेशन था। इसके विरोध में गांधी जी ने पैसिव रेजिस्टेंस एसोसिएशन को इस्टेब्लिश किया था। Friends another very important information, passive resistance association Gandhi ji ने इसको इस्टेब्लिश किया था और इनका मेन ऑब्जेक्टिव क्या था कि to defy the law. Friends जब हम सिविल डिसओबीडियंस की बात करते हैं तो मींस जो लॉ है उसको हमको मानना नहीं है, उसको डिफाई करना है, इसी को बोलते हैं सिविल डिसओबीडियंस, ठीक है। तो इस तरह से सत्याग्रह की शुरुआत वहां पे होती है। सत्याग्रह मीन्स सत्य के लिए आप आग्रह कर रहे हो, डिवोशन टू ट्रुथ, तो इसकी शुरुआत यहाँ से होती है। अब सेकंड जो कैंपेन था वो था इंडियन माइग्रेशन के ऊपर रेस्ट्रिक्शन लगाए गए थे। जो डिफरेंट वहाँ की कॉलोनीज थी, तो एक कॉलोनी से दूसरी कॉलोनी में इंडियन लोगों का मूवमेंट इतना आसान नहीं था, उस पर काफ़ी सारे रेस्ट्रिक्शंस लगाए हुए थे, तो इसके विरोध में भी प्रदर्शन किया था, ठीक है।
तो ये था सेकंड, इन पे डायरेक्ट क्वेश्चन पूछे जाते हैं, ठीक है। अब जो थर्ड स्ट्रगल था वो था poll tax and invalidation of Indian marriages के अगेंस्ट कैंपेन किया था गांधी जी ने वहाँ पे। अब ये चीज़ क्या थी, आ, जो जितने भी एक्स इंडेंचर्ड लेबर थे, जो गिरमिटिया लोग थे, उनके ऊपर पोल टैक्स लगाया जाता था तीन पाउंड का, जो कि उनके लिए उस समय काफ़ी एक बड़ी रकम होती थी, ठीक है। दूसरी बात, जो वहाँ पे उस समय सुप्रीम कोर्ट का एक जजमेंट आया था जिसमें वो सभी मैरिजें जो कि क्रिश्चियन राइट्स के अकॉर्डिंग नहीं हुई हैं, जिनको रजिस्ट्रार ऑफ मैरिज में रजिस्टर नहीं करवाया है, वो सब इनवैलिडेट हो जाएगी। और इससे इंडियन लोगों को, भले हिंदू हो, मुस्लिम हो, पारसी हो, उनको काफ़ी गुस्सा आया था, क्योंकि हमारे यहाँ पे तो दूसरे राइट्स फॉलो किए जाते थे, क्रिश्चियन राइट्स हमारे यहाँ फॉलो नहीं किए जाते थे। और दूसरी सबसे बड़ी समस्या थी कि शादी के बाद जो बच्चे पैदा हो गए हैं उनका भविष्य अंधकार में होने वाला था। तो इसलिए काफ़ी सारी महिलाओं ने भी इस मूवमेंट में पार्टिसिपेट किया था, क्योंकि इस डिसीजन ने उनकी डिग्निटी पे चोट की थी, ठीक है। अब नेक्स्ट आता है protest against Transvaal immigration act. Friends, ये ट्रांसवॉल वहाँ की एक कॉलोनी थी, जैसे नेटल थी वैसे ट्रांसवॉल थी। ट्रांसवॉल में आना आने पर रेस्ट्रिक्शंस लगा दिए थे, उसका विरोध किया था सत्याग्रह के माध्यम से, ठीक है, पैसिव रेजिस्टेंस के माध्यम से कि हम लॉ को डिफाई करेंगे। तो इस तरह से प्रोटेस्ट होता है। एंड दोस्तों, इस समय इंडिया में जो गोखले थे, गोपाल कृष्ण गोखले, उन्होंने पूरी कंट्री का टूर किया था, पब्लिक ओपिनियन जो थी उसको मोबिलाइज किया था, लोगों को बताया था कि वहाँ पे हमारे भाइयों बहनों के साथ साउथ अफ्रीका में क्या हो रहा है, ठीक है। और उस समय जो हमारे वाइसरॉय थे लॉर्ड हार्डिंगे, उन्होंने भी इस चीज़ को कंडेम किया था, ठीक है। तो ये सब इन्फॉर्मेशन है जो कि मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन में पूछी जा सकती है। अब इसके बाद गांधी जी के जितने भी एफर्ट्स थे उसका फ़ायदा मिलता है, कॉम्प्रोमाइज़ सोल्यूशन होता है, ठीक है। गांधी, हार्डिंगे, एंड्रयूज, इनके बीच में नेगोशिएशंस होते हैं और फिर एक बीच का रास्ता निकाला जाता है जिसमें जो साउथ अफ्रीकन गवर्नमेंट होती है वो काफ़ी सारी इनकी डिमांड्स मान लेती हैं। तो दोस्तों, मतलब गांधी जी ने जो मेथड यूज़ किए थे उनकी वजह से उनको सक्सेस मिल गई थी। एंड दोस्तों, पूरे इंडिया में लोगों को पता चल चुका था कि महात्मा गांधी हैं, एक गांधी जी हैं, मोहनदास करमचंद गांधी, जो कि साउथ अफ्रीका में इंडियन लोगों के लिए लड़ रहे हैं और उनके एफर्ट से काफ़ी फ़ायदा मिला है। तो इनकी पॉपुलैरिटी काफ़ी ज़्यादा हो गई थी, ठीक है। अब फ्रेंड्स, हम बात करेंगे Tolstoy Farm की। आ, इस पे भी क्वेश्चन बन सकता है। दोस्तों, ये फार्म था, जैसे गांधी जी ने भारत में साबरमती आश्रम वगैरह बनाए थे, तो ये कॉन्सेप्ट उन्होंने साउथ अफ्रीका से ही लिया था। वहाँ पर भी उन्होंने इस तरह के आश्रम बनाए थे। पहला आश्रम था फोनिक्स फार्म, जो कि 1904 में नेटल में बनाया गया था, ठीक है। और दूसरा था Tolstoy Farm, जो कि 1910 में बनाया गया था। अब ये टॉल्स्टॉय कौन थे? एक फेमस रशियन राइटर थे लियो टॉल्स्टॉय, उनके नाम पे इसको रखा गया था। एंड दोस्तों, यहाँ पे क्या होता था, यहाँ पे जो सत्याग्रही थे उनकी फैमिलीज़ को रखा जाता था, उनको एजुकेशन दी जाती थी, उनको लाइवलीहुड के मीन्स सिखाए जाते थे, वोकेशनल ट्रेनिंग दी जाती थी, मैनुअल वर्क पे यहाँ पे फोकस था, ठीक है, को एजुकेशनल क्लासेस लगती थी। फ्रेंड्स ये जितने भी पॉइंट्स मैं आपको बता रहा हूँ ये सब आप गांधी की आइडियोलॉजी से जोड़ सकते हो, ठीक है। Means focus on manual work, vocational training, co educational classes means पुरुष एंड महिला, मेल एंड फीमेल दोनों बराबर हैं, बॉयज एंड गर्ल्स दोनों बराबर हैं। तो इन सबसे आप गांधी की फिलोसॉफी समझ सकते हो, और भले ही ऐसे हो या एथिक्स हो क्वेश्चन आता है तो आप इन सबको वहाँ पे यूज कर सकते हो, ठीक है। तो दोस्तों ये तो हो गया Tolstoy Farm. एंड यहाँ पे मैनुअल वर्क जैसे कि झाड़ू लगाना, स्वीपिंग, स्केवेंजिंग, फेचिंग वाटर, ये लोग अपने आप से ही करते थे। और इसका पर्पज़ ये था कि लोगों में सोशल सर्विस के जो आइडियाज़ हैं उनको शुरुआत से ही इनकलकेट किया जाए। तो यही गांधी की शुरुआत से फिलोसॉफी रहती है। Tolstoy Farm बहुत इंपॉर्टेंट है। इससे पहले कौन सा था? फोनिक्स फॉर्म था जो कि 1904 में बनाया गया था। अब दोस्तों यहाँ से इससे जुड़ी एक इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन है कि एक 1908 में एक इवेंट होता है, ठीक है, लियो टॉल्स्टॉय तारकनाथ दास को एक लेटर लिखते हैं। ये लेटर बड़ा फेमस है, केवल आपको नाम याद होना चाहिए, a letter to a Hindu, ठीक है। तो ये क्वेश्चन पूछा जा सकता है, ठीक है, कि किसने किसको लिखा था, कब लिखा था। तो लियो टॉल्स्टॉय ने तारकनाथ दास जो कि उस समय एक बहुत बड़ा फिगर थे, ठीक है, भारत के मूवमेंट का, तो उनको ये लिखा था, ठीक है। इससे पहले तारकनाथ दास जो हैं टॉल्स्टॉय को एक लेटर लिखते थे जिसमें उन्होंने इस रशियन ऑथर से इंडिया की इंडिपेंडेंस के लिए सपोर्ट करने की बात कही थी। तो उसके जवाब में उन्होंने ये लेटर लिखा था जिसका नाम था a letter to a Hindu, ठीक है। अब जब इसके बारे में गांधी जी को पता चलता है तो गांधी जी काफ़ी इंप्रेस होते हैं, ठीक है। तो गांधी जी टॉल्स्टॉय को लिखते हैं कि क्या मैं आपके इस लेटर को जो मेरा न्यूज़पेपर है इंडियन ओपिनियन उसमें रीप्रिंट कर सकता हूँ क्या? तो टॉल्स्टॉय, और दोस्तों ये जो लेटर था इसमें जो है तमिल जो लिटरेचर था तिरुकुरल, उसका भी जिक्र था। तो ये सवाल पूछा जा सकता है कि क्या गांधी जी तिरुकुरल से प्रभावित थे क्या? तो हाँ, तो आपको उसका जवाब हाँ देना होगा, ठीक है। एंड फ्रेंड्स अब गांधी जी ने साउथ अफ्रीका में तीन बड़ी इंपॉर्टेंट बुक्स थी जिनसे वो काफ़ी इन्फ्लुएंस हुए थे। ये तीन बुकों के नाम आपको याद होने चाहिए, एथिकल रिलीजन, ठीक है, duty of civil disobedience and the kingdom of God is within you, ये टॉल्स्टॉय की बुक थी, इनसे वो काफ़ी ज़्यादा प्रभावित थे, ठीक है दोस्तों। अब दोस्तों ये जो गांधी जी का एक्सपीरियंस था साउथ अफ्रीका में, तो उससे उन्होंने कुछ चीज़ें सीख ली थी। सबसे पहली चीज़ क्या थी कि मासेस के पास इमेंस पोटेंशियल होता है, कैपेसिटी होती है, वो किसी भी आंदोलन में पार्टिसिपेट कर सकते हैं, सेक्रीफाइस कर सकते हैं, ठीक है। और अपने एफर्ट से, अपने सत्याग्रह के मीडियम से उन्होंने डिफरेंट इंडियंस को यूनाइट किया था, भले ही वो हिंदू हो, मुस्लिम हो, पारसी हो, मैन हो, वुमेन हो, डिफरेंट क्लासेस के हों, सब लोगों को वो यूनाइट करने में कामयाब हुए थे, ठीक है। और उन्होंने ये भी चीज़ समझ ली थी कि कभी-कभी ऐसा भी हो सकता है कि आपको अनपॉपुलर डिसीजंस लेने होंगे। हम आगे देखेंगे कि किस तरह से भारत में भी गांधी जी अनपॉपुलर डिसीजन लेते हैं, बट दोस्तों इस चीज़ का एक्सपीरियंस उनको साउथ अफ्रीका से मिल चुका था। तो गांधी जी ने जो इंडिया में किया था उस पर साउथ अफ्रीका का काफ़ी ज़्यादा इन्फ्लुएंस था। एंड दोस्तों ये गांधी जी अपनी खुद की एक लीडरशिप की स्टाइल और पॉलिटिक्स इवॉल्व करने में कामयाब होते हैं, सत्याग्रह। ठीक है दोस्तों, अब हम बात करेंगे कि सत्याग्रह की टेक्निक क्या थी, इस पर क्वेश्चन पूछा जा सकता है। सत्याग्रह का मतलब था कि आपको ट्रुथ एंड नॉन वायलेंस का को के बेस पे आपको काम करना है। ठीक है, सत्य और अहिंसा, ठीक है, हिंदी में बताऊं तो सत्य और अहिंसा के सिद्धांतों पे आपको काम करना है। और इस ये ये जो प्रिंसिपल था ये इंडियन ट्रेडिशन, क्रिश्चियन जो ट्रेडिशन थी कि अगर कोई आपके गाल पे मारे तो दूसरा गाल आप उसके सामने कर दो। ठीक है, टॉलस्टॉय की जो फिलोसॉफी थी इन तीनों के आधार पे ये आधारित था। ठीक है, तो ये तीनों आपको पता होना चाहिए, Indian tradition, Christian requirement and philosophy of Tolstoy. ठीक है, always remain truthful, non violent and fearless. ठीक है, तो एक ट्रू सत्याग्रही वो है जो हमेशा सच का साथ देगा, हमेशा अहिंसा का साथ देगा और बिना किसी डर के अपना काम करेगा। ठीक है, और क्या प्रिंसिपल होंगे, क्या काम करना होगा, withdrawal of cooperation and boycott. ये हम देखते हैं कि गांधी जी के जितने भी आ, प्रोटेस्ट होते हैं, मूवमेंट होते हैं, उसमें यही फिलोसॉफी यूज होती है। ठीक है, नॉन पेमेंट ऑफ टैक्सेस होगा। ठीक है, रेडी टू एक्सेप्ट सफरिंग। ठीक है, अगर कोई व्यक्ति गलत काम कर रहा है, ठीक है, उसका विरोध आपको करना है और उस, उसके बदले जो भी सफरिंग होती है वो आपको एक्सेप्ट करनी होगी। बट जो रॉन्ग डूअर है, जो गलत काम कर रहा है व्यक्ति, उसके खिलाफ आपके मन में कुछ भी गलत भावना नहीं होगी। No ill feeling for the wrong doer means पाप को हटाना है, ना कि पापी को, अगर हिंदी में बताऊं तो। ठीक है, सेकंड चीज ये थी कि ये जो सत्याग्रह है ये केवल ब्रेव लोग कर सकते हैं, जो कमज़ोर लोग हैं, वीक हैं, जो कोवार्ड हैं, जो कायर हैं, उनके बस की बात नहीं है। एंड गांधी जी ये भी कहते थे कि कायरता से अच्छी तो ये है कि आप हिंसा कर लो। ठीक है, तो कायरता जो कोवार्डिस था उसका कुछ भी रोल नहीं था, उसको प्रीफर नहीं किया गया था। Even violence was preferred to cowardice. और जो उनकी आखिरी जो फिलोसॉफी थी यहाँ पे वो ये थी कि ends could not justify the means. अब इसका मतलब क्या हुआ? इसका मतलब कि आपका गोल, आपका टारगेट, आपका लक्ष्य और उसको हासिल करने का जो तरीका है, ये दोनों ही इंपॉर्टेंट है। ठीक है, मीन्स आप हिंसा के माध्यम से, आप वॉयलेंस के माध्यम से अगर कोई टारगेट अचीव करते हो तो उसका कोई मतलब नहीं है। ठीक है, तो एंड्स एंड मीन्स दोनों हमारे लिए इंपॉर्टेंट है। तो ये गांधी जी का कहना था। एंड दोस्तों ये सारे के सारे प्रिंसिपल्स आप एथिक्स में यूज़ कर सकते हो, कोई केस स्टडी आती है तो वहाँ पे आप इनको यूज़ कर सकते हो, आपको काफ़ी अच्छे नंबर मिलेंगे। ठीक है, फ्रेंड्स, अब हम बात करेंगे गांधी इंडिया में कब आते हैं। 1915 में वो भारत में वापस आ, आ जाते हैं और जब वो भारत में आते हैं तो उससे पहले उनकी काफ़ी पॉपुलैरिटी होती है। हमने आपको बताया था कि गोखले ने काफ़ी ज़्यादा लोगों को एजुकेट किया हुआ था। एंड दोस्तों, जब भारत में आते हैं तो डिसाइड करते हैं कि अभी एक साल में केवल टूर करूंगा कंट्री का, ताकि मैं लोगों की समस्याओं को समझ सकूं, उनकी प्रॉब्लम्स क्या हैं, उनकी सिचुएशन क्या है, कंडीशन क्या है, क्या उनकी डिमांड्स हैं, उसको अंडरस्टैंड करने के लिए गांधी जी पूरे एक साल भारत का केवल भ्रमण करते हैं, टूर करते हैं। और ऐसा किसकी एडवाइस पे किया था? गोखले की एडवाइस पे। तो ये इंपॉर्टेंट है, गोखले की एडवाइस पे वो ऐसा करते हैं। एंड दोस्तों, गोखले को वो अपना मेंटर भी मानते थे, ठीक है। तो सवाल पूछा जा सकता है, तो आपको ये पता होना चाहिए। एंड भारत में उनकी पहली जो मेजर पब्लिक अपीयरेंस हुई थी वो हुई थी 1916 में, जब बनारस हिंदू यूनिवर्सिटी का इनॉग्रेशन होता है, तो वहाँ पे उनकी फर्स्ट मेजर पब्लिक अपीयरेंस होती है और वो वहाँ पे एड्रेस भी करते हैं, ठीक है। अब दोस्तों, उन्होंने ये भी डिसाइड किया था कि इस एक साल में वो किसी भी पॉलिटिकल मैटर पे कोई पोजीशन नहीं लेंगे, पहले वो समझेंगे कि लोगों की सिचुएशन क्या है, कंडीशन क्या है, डिमांड क्या है, ठीक है। और उन्होंने ये भी कहा था कि जो सत्याग्रह वाला जो मार्ग है, जो रास्ता है, वही हमारा एम होना चाहिए और वो किसी भी पॉलिटिकल ऑर्गेनाइजेशन को तब तक ज्वाइन नहीं करेंगे जब तक वो नॉन वायलेंट सत्याग्रह के मेथड को एक्सेप्ट नहीं करती है। तो हम देखते हैं कि कांग्रेस भी बाद में इसी मेथड को फॉलो करती है, नॉन वायलेंट सत्याग्रह, ठीक है फ्रेंड्स। अब दोस्तों, गांधी जी की भारत में एंट्री होती है, उसके बाद तीन ऐसे इंपॉर्टेंट इवेंट होते हैं जिसकी वजह से गांधी की पॉपुलैरिटी बहुत ज़्यादा हो जाती है। और अभी तक जो लोग हमारे आंदोलन से जुड़े हुए नहीं थे, जैसे कि पीजेंट्स, लेबर, वर्कर्स, वो सब मूवमेंट से जुड़ जाते हैं और हमारे मूवमेंट का जो फेज है वो पूरा का पूरा टर्न हो जाता है मासेस की तरफ। तो ये तीन इवेंट्स काफ़ी इंपॉर्टेंट हैं। चंपारण सत्याग्रह, एक अहमदाबाद मिल स्ट्राइक है, उसके बाद हम देखेंगे खेड़ा। अब दोस्तों, चंपारण सत्याग्रह में हुआ क्या था, ठीक है। एक लोकल थे राजकुमार शुक्ला, वो गांधी जी के पास आते हैं और जो चंपारण बिहार के किसानों का जो दुख दर्द होता है वो उनको सुनाते हैं। एक्चुअली समस्या क्या थी कि जो यूरोपियन प्लांटर्स थे जो कि इंडिगो का काम करते थे, वो तीन खटिया सिस्टम वहाँ पे यूज़ करने के लिए किसानों को फोर्स करते थे। इसमें क्या होता था कि किसानों को प्लांटर की ज़मीन पे थ्री बाय ट्वेंटी पार्ट में इंडिगो ग्रो करना होता था। एंड फ्रेंड्स, क्योंकि जर्मन डाइज आ चुकी थी मार्केट में, इंडिगो को रिप्लेस कर रही थी, तो इंडिगो का जो प्लांटेशन था वो इतना प्रॉफिटेबल नहीं था। बट प्रॉफिट कमाने के लिए ये European planters high rents and illegal dues जो है डिमांड कर रहे थे, तो इसका किसान जो है वो विरोध कर रहे थे। इसके अलावा जो यूरोपियन प्लांटर्स थे ये मनचाही कीमतों पे किसान को फोर्स करते थे कि आप अपना प्रोड्यूस बेचिए। तो इस तरह से काफ़ी सारे किसान नाराज़ थे और फिर ये बात पहुंचती है गांधी जी के पास। गांधी जी काफ़ी सारे लीडर्स के साथ, राजेंद्र प्रसाद, महादेव देसाई, नरहरि पारेख, जे बी कृपलानी, इनके साथ चंपारण की विजिट करते हैं। जब वो यहाँ पे प्रोब करने पहुँचते हैं तो जो वहाँ की अथॉरिटीज़ होती हैं वो उनको वापस जाने को कहती हैं, लेकिन वो इस ऑर्डर को मानने से मना कर देते हैं, इसीलिए इसको बोलते हैं फर्स्ट सिविल डिसओबीडियंस। ठीक है, अब फ्रेंड्स इसके बाद क्या होता है, गांधी जी मना कर देते हैं, प्रोटेस्ट करते हैं, फिर अथॉरिटी उनकी बात मान लेती है और गांधी को परमिट करती है कि आप एक इंक्वायरी कर सकते हैं। और बाद में गवर्नमेंट गांधी के दबाव में आके एक कमेटी अपॉइंट करती है जो कि इस मैटर को इंक्वायरी करेगी और उसमें गांधी जी भी एक मेंबर होते हैं। ठीक है फ्रेंड्स, और इसके बाद गांधी जी जो अथॉरिटीज़ को कन्विंस करने में सफल होते हैं कि ये जो तीन कटिया सिस्टम है इसको अबोलिश किया जाना चाहिए। एंड बाद में जो एक इलीगल ड्यू का 25% वापस कंपनसेशन मिलता है किसानों को, जिससे वो सभी खुश होते हैं। एंड फ्रेंड्स इससे क्या चीज़ सिग्निफाई होती है कि जो किसान थे वो गांधी जी के पक्ष में आ जाते हैं। पूरे भारत में एक मैसेज जाता है किसानों में कि गांधी जी ने ये काम किया है। तो इसी तरह से गांधी जी किसानों को नेशनल मूवमेंट में शामिल करने में कामयाब होते हैं। यूपीएससी सीएससी 2018 में Champaran Satyagraha पर देखिए दोस्तों क्वेश्चन पूछा गया था कि इसका सिग्निफिकेंट एस्पेक्ट क्या था, एंड आई होप अब आप समझ गए होंगे। ऑप्शन सी इसका सही है, joining of peasant unrest to India's national movement. ठीक है फ्रेंड्स, अब दोस्तों सेकंड है अहमदाबाद मिल स्ट्राइक 1918 में, और ये पहली हंगर स्ट्राइक थी। अब इसमें इशू क्या था, इसमें इशू था अहमदाबाद के कॉटन मिल ऑनर्स और उनके वर्कर्स के बीच में, क्योंकि वॉर के बाद प्राइसेस काफ़ी बढ़ चुकी होती हैं, तो वर्कर्स डिमांड कर रहे थे कि हमें 50% का बोनस दो। ठीक है, बट जो मिल ऑनर्स थे वो बात करते हैं केवल 20% की, कि हम आपको 20% बढ़ा के देंगे। तो इस दौरान काफ़ी डिस्प्यूट होता है और गांधी जी को इंटरवीन करना पड़ता है। ठीक है, अब होता क्या है कि ये जो आ, मिल वर्कर्स होते हैं ये अनुसुईया साराभाई के पास जाते हैं, जो कि एक सोशल वर्कर होती है। ठीक है, और इनका संबंध, ये बहन होती है अंबालाल साराभाई की, जो कि उस समय एक मिल ऑनर भी होते हैं और अहमदाबाद मिल ऑनर एसोसिएशन के प्रेसिडेंट भी होते हैं। तो ये क्वेश्चन पूछा जा सकता है, अहमदाबाद मिल ऑनर एसोसिएशन 1891 में इसकी स्थापना हुई थी, इसके प्रेसिडेंट कौन थे। ठीक है, और फ्रेंड ये गांधी जी के काफ़ी अच्छे मित्र भी थे। ठीक है, बहुत अच्छे फ्रेंड भी थे। तो ये जो अनुसुईया साराभाई होती है ये गांधी जी को अप्रोच करती हैं कि आप यहाँ पे आइए और ये जो डिस्प्यूट चल रहा है इसमें इंटरवीन करो। ठीक है, एंड फ्रेंड्स ये जो अनु अनुसुईया बहन होती हैं ये 1920 में ये अपनी एक ऑर्गेनाइजेशन बना लेती हैं, Ahmedabad textile labour association. Friends ये आपको पता होना चाहिए। तो ये दोनों तीनों काफ़ी इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन है। फ्रेंड्स गांधी जी आते हैं, इंटरवीन करते हैं और गांधी जी मजदूरों को समझाते हैं कि आप 50% की डिमांड छोड़ दो, आप 35% का इंक्रीज मांगो। ठीक है फ्रेंड्स, दे, देखिए हमने पढ़ा था बुद्धा का मिडिल पाथ। ठीक है, 20 वो लोग दे रहे हैं, 50 ये लोग मांग रहे हैं, तो गांधी जी बात करते हैं 35 की। ठीक है, तो मध्यम मार्ग या फिर जो बुद्धा की फिलोसॉफी है उसको यहाँ पे यूज़ किया जा रहा है, आप इसको यूज़ भी कर सकते हो अगर कहीं पूछा जा सकता है तो, ठीक है। गांधी जी बोलते हैं वर्कर्स को कि आप स्ट्राइक करो, ठीक है, पर नॉन वायलेंट आपकी स्ट्राइक होनी चाहिए। वो खुद भी फास्ट कर लेते हैं, जो कि उनका पहला फास्ट होता है, और फिर बाद में इस दबाव में आके जो मिल ऑनर्स होते हैं वो इनकी बात मान लेते हैं। मैटर ट्रिब्यूनल के पास जाता है और ट्रिब्यूनल में 35% वेज हाइक की डिमांड मान ली जाती है। तो ये जो ये सेकंड उनका आंदोलन था जहाँ पे उनको सफलता मिलती है, मींस जो गांधी जी के मेथड्स थे उनसे रिजल्ट निकल रहा था, इसलिए लोगों में गांधी की पॉपुलैरिटी काफ़ी बढ़ गई थी, ठीक है फ्रेंड्स। अब बात आती है खेड़ा सत्याग्रह की। 1918 का सत्याग्रह था, ये फर्स्ट नॉन कोऑपरेशन है फ्रेंड्स, ये आपको याद रखना होगा। First non cooperation Kheda Satyagraha. Actually होता क्या है, 1918 में गुजरात में खेड़ा में क्रॉप्स फेल हो जाती हैं, ठीक है, और वहाँ के रेवेन्यू कोड के हिसाब से अगर यील्ड जो है 1/4 से कम है, नॉर्मल प्रोड्यूस की 1/4 से कम है, तब आपको टैक्स या रेवेन्यू नहीं देना होगा। बट इस चीज़ को नहीं माना जाता है और ब्रिटिश जो वहाँ की अथॉरिटी होती है वो टैक्स के लिए बात करती हैं और जो लोग टैक्स नहीं दे पाते हैं उनकी प्रॉपर्टी सीज कर लेती है, ठीक है। तो ये मैटर गांधी के पास पहुंचता है। गांधी जी कहते हैं फार्मर से कि आप टैक्स पे मत करो, कोई भी टैक्स पे नहीं करेगा। पर दोस्तों यहाँ पे गांधी जी केवल स्पिरिचुअल हेड थे, जो मेन कमांड थी वो थी सरदार वल्लभ भाई पटेल के हाथ में। तो दोस्तों इस सत्याग्रह में एक बार फिर से जो आंदोलनकारी लोग होते हैं, गांधी जी, सरदार वल्लभ भाई पटेल, इनको कामयाबी मिलती है और गवर्नमेंट इनकी डिमांड्स मान लेती हैं। Government agreed to suspend the tax for the year in the question and for the next reduce the increase in rate, ठीक है। तो ये दोनों डिमांड गवर्नमेंट मान लेती है। पहली बात तो उस साल का जो टैक्स था उसको सस्पेंड कर देती है और अगले साल का जो इंक्रीज का रेट था उसको रिड्यूस कर देती है। तो ये दोनों डिमांड मान लेती है। तो दोस्तों ये तीनों सत्याग्रह बहुत इंपॉर्टेंट है। अब फ्रेंड्स हम बात करेंगे चंपारण, अहमदाबाद एंड खेड़ा से क्या चीज़ सीखने को मिलती है, इसके क्या पॉजिटिव गेन्स थे। सबसे पहला efficacy of his technique of Satyagraha, ये मैं आपको बता चुका हूँ। दूसरा, गांधी की पॉपुलैरिटी मासेस के बीच में बढ़ जाती है, तो ये भी मैं आपको बता चुका हूँ। जो वर्कर्स थे, जो पीजेंट्स थे, वो काफ़ी इम्प्रेस होते हैं, ठीक है। और दूसरा, यूथ के बीच में गांधी जी को एक रिस्पेक्ट मिलती है, ठीक है। तो ये सबसे बड़ा अचीवमेंट था इन तीन आंदोलनों का। अब फ्रेंड्स हम बात करेंगे रॉवलेट एक्ट की। दोस्तों हमने शुरू में बात की थी कॉन्स्टिट्यूशनल रिफॉर्म्स की, Montagu-Chelmsford की वो एक कैरेट था और स्टिक क्या थी, रॉवलेट एक्ट। ये एक्ट बेसिकली क्यों लाया गया था कि फर्स्ट वर्ल्ड वॉर के टाइम पे जो डिफेंस ऑफ इंडिया एक्ट लाया गया था उसको एक्सटेंड करने के लिए रॉवलेट एक्ट लाया गया था मार्च 1919 में, 1919 में। और इसका जो ऑफिशियल नाम था वो क्या था, the anarchical and revolutionary crimes act, ठीक है। बट इसको शॉर्ट में रॉवलेट एक्ट बोला जाता था, ठीक है। अब फ्रेंड्स इस एक्ट में क्या था कि ब्रिटिश गवर्नमेंट किसी को बिना किसी ट्रायल के अप टू 2 इयर्स, 2 साल के लिए वो उसको जेल में डाल सकती है, उसको डिपोर्ट कर सकती है। फ्रेंड्स यहाँ पे देखिए दो चीज़ें इंपॉर्टेंट हैं, विदाउट ट्रायल ठीक है, एंड 2 इयर्स। तो इसके विरोध में जो हमारे सारे इलेक्टेड इंडियन मेंबर्स होते हैं वो इसके विरोध में होते हैं काउंसिल में, बट क्योंकि उनकी, उनके नंबर्स काफ़ी कम होते हैं तो, तो ये बिल पास वहाँ पे हो जाता है। एंड जब ये बिल पास होता है तो जितने भी इलेक्टेड इंडियन मेंबर्स होते हैं जैसे कि जिन्ना, मालवीय, ये सब अपनी पोस्ट से रिजाइन कर देते हैं। एंड दोस्तों इस एक्ट में ये था कि 3 हाई कोर्ट जज की एक कमेटी होगी, एक सेल होगी जो इन मामलों की सुनवाई करेगी और इसमें किसी भी तरह का अपील का लोगों को हक नहीं मिलेगा। मींस लोगों की जो फ्रीडम थी उसको कर्टेल किया जा रहा था। एंड फ्रेंड्स इसके अलावा उन एविडेंसेस को भी एक्सेप्ट कर लिया जाएगा जो कि इंडियन एविडेंस एक्ट के तहत एक्सेप्टेबल नहीं थे, उनको भी एज ए एविडेंस माना जाएगा। जो हेबियस कॉर्पस की रिट थी वो सस्पेंड हो जाती है। फ्रेंड्स आपने पॉलिटी में पढ़ा होगा कि हेबियस कॉर्पस क्या होता है, ठीक है। अब दोस्तों ये जो रॉलेट एक्ट था इससे लोगों की फ्रीडम ऑफ स्पीच, असेंबली, इन सब पर रेस्ट्रिक्शन लगा दिए गए थे, ठीक है। और इसको एक बड़ा फेमस नाम दिया था, नो दलील नो वकील नो अपील, ठीक है। तो ये क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि कौन सा ऐसा एक्ट था जिसके बारे में ऐसा कहा गया था, नो दलील नो वकील एंड नो अपील। एंड दोस्तों बाद में 1922 में इसको रिपील कर दिया जाता है, बट काफ़ी बड़ा हंगामा होता है, वो हम आगे देखेंगे, ठीक है। अब फ्रेंड्स इस रॉलेट एक्ट के विरोध में गांधी जी सत्याग्रह करते हैं और ये सत्याग्रह था फर्स्ट मास स्ट्राइक, ठीक है। तो ये भी आपको याद रखना होगा, फर्स्ट मास स्ट्राइक कौन सी थी, satyagraha against the Rowlatt Act. दोस्तों गांधी जी ब्रिटिश लोगों के सपोर्टर थे, ठीक है। जब फर्स्ट वर्ल्ड वॉर होती है तो वहाँ पे गांधी जी ने ब्रिटिश वॉर एफर्ट को सपोर्ट किया था और इवन उन्हों-, उन्होंने ये भी कहा था कि भारतीय लोगों को जो है, अ, सेना में भर्ती होना चाहिए, ठीक है, ब्रिटिश इंडियन फोर्सेज में उनको रिक्रूट होना चाहिए ताकि जो ब्रिटेन है उसके एफर्ट्स को मदद मिल सके। बट जब ये रॉलेट एक्ट पास होता है तो वो काफ़ी नाराज़ होते हैं। इस एक्ट को उन-, उन्होंने कहा था कि एक ब्लैक एक्ट है, ठीक है। और फिर एक मास प्रोटेस्ट की वो बात करते हैं और इसके लिए एक सत्याग्रह सभा का आयोजन होता है जहां पे जो भी उस समय के, अ, यंगर मेंबर्स थे होम रूल लीग के, वो सब इसमें पार्टिसिपेट करते हैं और इसमें डिसाइड होता है कि हमें किस तरह से प्रोटेस्ट करना है, ठीक है। एक नेशन वाइड हड़ताल होगी, स्ट्राइक होगी, लोग फास्ट करेंगे, प्रे करेंगे, सिविल डिसओबीडियंस होगा, तो ये सब मेथड वहाँ पे डिसाइड, अ, होते हैं। एंड दोस्तों ये क्वेश्चन दे, देखिए 2019 में पूछा गया था, ठीक है, महात्मा गांधी को लेके। जितना हमने अभी तक पढ़ा है तो उसके बारे में आपको डिटेल यहाँ पे मिलेगी। सबसे पहला, अ, जो स्टेटमेंट क्या है कि Mahatma Gandhi was instrumental in the abolition of system of indentured labour. दोस्तों ये 1970 में ऐसा उन्हों-, अ, उन्होंने किया था, ये मैं आपको बताया था। Second, Mahatma Gandhi did not support the resolution on recruiting Indians for world war. दोस्तों ये मैंने जस्ट अभी आपको बताया, ये स्टेटमेंट गलत है, ठीक है, उन्होंने सपोर्ट किया था। और तीसरा स्टेटमेंट गलत है वो हम आगे देख लेंगे, ठीक है, कि कांग्रेस को इलीगल घोषित किया था, वो हमारा आगे वाले चैप्टर में हम देखेंगे। तो ये दोनों स्टेटमेंट देखिए इसी चैप्टर से पूछे गए थे, ठीक है। तो अब देखिए दोस्तों, जब सत्याग्रह की घोषणा होती है तब लोगों को एक डायरेक्शन मिल जाती है काम करने की। पहले लोगों के पास डायरेक्शन था नहीं कि हमको किस तरह से अपनी एनर्जी को चैनलाइज करना है, किस तरह से हमको एक्ट करना है। बट अब, अब गांधी जी ने उनको रास्ता दे दिया था कि आपको ये सब चीज़ें करनी है, ठीक है। तो लोगों, लोगों में काफ़ी उत्साह था, ठीक है। किसान, आर्टिशंस, अर्बन पुअर, ये सब पार्टिसिपेट कर रहे थे। फ्रेंड्स, सत्याग्रह को 6 अप्रैल 1919 को लॉन्च किया जाना था, बट होता क्या है कि इसकी लॉन्च से पहले ही माहौल काफ़ी ज़्यादा बिगड़ जाता है। पूरे देश में वायलेंस बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है इस रोवलेट एक्ट के विरोध में। और पंजाब में तो हालत ऐसी हो जाती है कि वहाँ पे आर्मी को बुलाना होता है, वहाँ पे मार्शल लॉ लगा दिया जाता है, मीन्स आर्मी का शासन वहाँ पे लगा दिया जाता है। कि उस समय जो लेफ्टिनेंट गवर्नर थे पंजाब के, सर माइकल ओ डायर, उन्होंने इवन एयरक्राफ्ट यूज़ किए थे वायलेंट प्रोटेस्टर्स को सप्रेस करने के लिए। तो हालत इतनी ख़राब हो जाती है, ठीक है। वो 9 अप्रैल को क्या होता है कि दो नेशनलिस्ट लीडर्स होते हैं, सैफुद्दीन किचलू एंड डॉक्टर सत्यपाल, ये रोवलेट एक्ट का एक्चुअली के विरोध में प्रदर्शन कर रहे थे, तो इनको ब्रिटिश ऑफिशियल गिरफ्तार कर लेते हैं, ठीक है। तो इस गिरफ्तारी के विरोध में 10 अप्रैल को हर जगह प्रोटेस्ट होता है, वायलेंस होती है, ठीक है, बट एक दो दिन में वो कंट्रोल में आ जाती है, ठीक है। उसके बाद जो इवेंट होते हैं उन वो जुड़ते हैं जलियांवाला बाग मसाकर से। ब्रिगेडियर जनरल डायर को जिम्मेदारी दी जाती है पंजाब को संभालने की, ठीक है। और अप्रैल 13 को वो एक प्रोक्लेमेशन इशू करते हैं जिसमें कहा जाता है कि कोई भी व्यक्ति सिटी से बाहर नहीं जाएगा बिना किसी पास के, कोई भी मीटिंग या डिमॉन्स्ट्रेशन जो है वो, वो कोई भी ऑर्गेनाइज नहीं करेगा। और ये दिन होता है बैसाखी का, जो कि एक त्यौहार था, ठीक है। और इस दिन होता क्या है दोस्तों, 13 अप्रैल को ही जलियांवाला बाग होता है अमृतसर में, वहाँ पे लोग मीटिंग करते हैं, फेस्टिवल ऑर्गेनाइज करते हैं, उनको पता ही नहीं होता है कि इस तरह का कोई ऑर्डर आया हुआ है, ठीक है। अब ये चीज़ पता चल जाती है डायर को और वो अपनी पूरी फोर्स लेके वहाँ पे पहुँच जाते हैं। और उस जलियांवाला बाग में केवल एक ही एग्जिट होती है, वहाँ पे ब्रिटिश लोग होते हैं और अंधाधुंध फायरिंग होती है, तो हजार लोगों की मौत होती है। The entire nation was stunned, ठीक है। रविन्द्रनाथ टैगोर अपनी नाइटहुड की उपाधि लौटा देते हैं। ये नाइटहुड उपाधि कब मिलती है? जब ये ब्रिटिश क्राउन के द्वारा दी जाती थी। अगर कोई पब्लिक सर्विस में काफ़ी अच्छा काम कर रहा है तो उसको नाइटहुड की उपाधि दी जाती थी। तो इस जलियांवाला बाग मसाकर के विरोध में रविन्द्रनाथ टैगोर अपनी जो नाइटहुड की उपाधि है उसको रिनाउंस कर देते हैं। गांधी जी अपनी कैसर हिंद की उपाधि वापस लौटा देते हैं जो उनको बोर वार के टाइम पे मिली थी। तो इतनी वायलेंस बढ़ गई थी कि गांधी जी ने अपना जो सत्याग्रह था वो वापस ले लिया था 18 अप्रैल 1919 को। 13 अप्रैल को जलियांवाला बाग वाली घटना होती है और 18 अप्रैल को सत्याग्रह वापस ले, ले लिया जाता है। एंड दोस्तों डायर ने ये जो काम किया था, तो ऐसा कहा जाता है कि Dyer ensure the beginning of the end of British Raj. ये जो काम हुआ था जलियांवाला बाग, इससे ब्रिटिश राज के अंत होने की शुरुआत हो गई थी। ठीक है दोस्तों, तो ये हो गया। और क्योंकि ये सारे इवेंट्स पंजाब में हुए थे तो आप देखिएगा इसके बाद पंजाब की पॉलिटिक्स में काफ़ी चेंजेज आते हैं। ठीक है, अब दोस्तों हम बात करेंगे उधम सिंह की। उधम सिंह, इनका नाम क्या था? राम मोहम्मद सिंह आज़ाद। देखिए क्या प्यारा नाम है, इसमें राम भी हैं, इसमें मोहम्मद भी हैं और इसमें सिंह भी हैं। ठीक है दोस्तों, तो उस समय ऐसे लोग होते थे, काफ़ी अच्छे शानदार लोग होते थे। उन्होंने क्या किया था, माइकल ओ डायर को असेसिनेट कर दिया था, जिसने एयरक्राफ्ट चलवाए थे। और दोस्तों 1940 में इन, इनको फांसी की सज़ा होती है, तो ये हमें पता होना चाहिए। ठीक है, और फ्रेंड्स हम बात करते हैं हंटर कमेटी की। जब जलियांवाला बाग कांड होता है तो उसका काफ़ी विरोध होता है। इवन जो सेक्रेटरी ऑफ स्टेट थे एडविन मोंटेगू, वो भी इसको क्रिटिसाइज़ करते हैं और इसकी इन्वेस्टिगेशन के लिए कमेटी की स्थापना करते हैं। उस कमेटी को बोलते हैं हंटर कमेटी या फिर हंटर कमीशन, और उसका ओरिजिनल नाम था डिसऑर्डर्स इंक्वायरी कमेटी। तो ये आपको पता होना चाहिए, डिसऑर्डर्स इंक्वायरी कमेटी। ठीक है, अब फ्रेंड्स ये जो कमेटी थी इसमें तीन इंडियन मेंबर होते हैं, तो ये सवाल पूछा जा सकता है कि हंटर कमेटी में इंडियन मेंबर्स थे या नहीं थे। तो दोस्तों तीन इंडियन मेंबर्स इसमें शामिल थे। ठीक है फ्रेंड्स, जब डायर को इस कमेटी के सामने बुलाया जाता है तो डायर पता है क्या कहते हैं? वो ये कहते हैं कि मैं तो केवल अपनी ड्यूटी कर रहा था, मेरा ऑब्जेक्टिव था कि पंजाब के लोगों के मन में टेरर को स्ट्राइक करना। ठीक है, जब उनसे कहा गया कि आपने भीड़ को डिस्पर्स क्यों नहीं किया, तो उन्होंने जवाब दिया कि अगर मैं भीड़ को डिस्पर्स कर देता तो ये भीड़ वापस लौट के आती, ठीक है, और मेरे ऊपर हंसती, तो इस चीज़ को रोकने के लिए मैंने डिस्पर्स किया ही नहीं। ठीक है, और जब उनसे कहा गया कि जो जो घायल लोग थे उनकी आपने हेल्प क्यों नहीं की, तो उन्होंने कहा कि ये मेरी जॉब नहीं थी। तो इससे समझ में आता है कि डायर अपनी इस हरकत पे उनको कितना नाज था, कितना प्राउड था। ठीक है, अब दोस्तों जब फाइनल रिपोर्ट आती है, ठीक है, तो उसमें डायर के एक्शन को कंडेम किया जाता है। हालांकि जो हंटर कमेटी थी उसने किसी भी तरह की पीनल या फिर डिसिप्लिनरी एक्शन नहीं लिया था। क्यों? क्योंकि ऑलरेडी बात उससे ऊपर तक पहुंच चुकी थी, वो हम आगे देखेंगे। तो हंटर कमेटी ने कोई भी पीनल या फिर डिसिप्लिनरी एक्शन इंपोज नहीं किया था। ठीक है फ्रेंड्स, इस दौरान ब्रिटिश गवर्नमेंट क्या करती है, एक एक्ट पास करती है, उसको बोलते हैं indemnity act for the protection of its officers. Means जो उसके ब्रिटिश ऑफिसर्स हैं उनको प्रोटेक्ट करने के लिए एक्ट पास किया जाता है। इस बिल को वाइट वॉशिंग बिल कहते हैं। दोस्तों आपको पता होना चाहिए वाइट वॉशिंग बिल क्या है। जो इंडेमनिटी वाला बिल पास किया था उसको कहा गया था वाइट वॉशिंग बिल। एंड दोस्तों जब डायर के ऊपर ब्रिटेन में इंक्वायरी चलती है तो वहाँ पे उसको गिल्टी माना जाता है और उनको अपनी कमांड से रिलीव कर दिया जाता है। उनको किसी भी तरह की सज़ा नहीं मिलती है, कोई पीनल एक्शन नहीं होता, केवल उनको अपनी नौकरी से बर्खास्त कर दिया जाता है। एंड फ्रेंड्स ऐसा नहीं होता है कि सब लोग उनको क्रिटिसाइज़ करते हैं। इवन जो हाउस ऑफ लॉर्ड्स था वहाँ पे काफ़ी लोगों ने डायर के समर्थन में रिजोल्यूशन पास किया था। ठीक है, वहीं अगर हम इंडिया की बात करें तो इंडिया में जो हमारे गोल्डन टेम्पल की क्लर्जी थी, जो वहाँ के महंत थे, उन लोगों ने भी डायर का सम्मान किया था और डायर को एक अच्छा सिख डिक्लेयर किया था। तो दोस्तों इससे काफ़ी लोग नाराज़ होते हैं और ये एक मुख्य कारण भी था गुरुद्वारा रिफॉर्म मूवमेंट का, जो हम सोशियो रिलीजियस मूवमेंट वाले चैप्टर में हमने पढ़ा था। ठीक है दोस्तों, तो ये तो था हंटर कमेटी। अब इसके बाद कांग्रेस का क्या व्यू था? कांग्रेस ने अपनी खुद की एक नॉन ऑफिशियल कमेटी बनाई थी जिसमें मोतीलाल नेहरू थे, सी आर दास थे, अब्बास तैयब जी थे, एम आर जयकार थे एंड गांधी जी थे, और उन्होंने डायर के इस एक्शन को कंडेम किया था, उसको इनह्यूमन बताया था। फ्रेंड्स, ये लेक्चर यहाँ पे ख़त्म होता है। हम फिर मिलेंगे एक नए लेक्चर के साथ। एंड दोस्तों, अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ उसे सब्सक्राइब कीजिए ताकि सारे अपडेट्स आपको टाइमली मिल जाएं। ठीक है दोस्तों, good bye, thank you very much.